जय हिंद दोस्तों and welcome back to Success Plus Academy. दोस्तों, आपको यही खबर मिली होगी पहले कि जो Russia की जो nord stream gas pipeline है वो चार जगह से सितंबर में 26 सितंबर और 28 सितंबर को लीक हुई थी और वो Swedish और Danish वाटर में लीक हुई थी। आपको पता है दो दो लीकेज, इस पे हमारा प्रीवियस वीडियो आया था, अगर आपने वो नहीं देखा होगा तो आपको वो वीडियो मिल जाएगा। यहाँ पे ऊपर आई बटन में आप अगर क्लिक करते हैं तो, तो वहाँ से आप थोड़ी सी जानकारी ले सकते हैं। हालांकि मैं वो सारी जानकारी यहाँ पर भी कवर करवा दूंगा, लेकिन दोस्तों जब वो लीक हुई थी तो उसके बाद में एक पैनल बैठा था, मैंने आपको बताया था वो इन्वेस्टिगेशन करने के लिए। तो दोस्तों आज खबर ये आ रही है कि उस इन्वेस्टिगेशन पैनल ने ये बोल दिया है कि हम लोग इसमें Moscow को इंक्लूड नहीं करेंगे, मतलब जो हम इन्वेस्टिगेशन करने वाले हैं उसमें Russia को इन्वॉल्व नहीं करेंगे। तो दोस्तों इस पे Russia का भी एक जवाब आया है। अब इन्होंने ऐसा क्यों कहा है कि हम इन्वॉल्व नहीं करेंगे, जबकि यार वो गैस तो गैस पाइपलाइन जो है वो तो Russia ही दे रहा है और उस उसमें गैस भी Russia ही डाल रहा है। अगर लीक करी होगी Russia ने, या फिर Russia बोल रहा है अमेरिका ने करी है, अमेरिका वाले बोल रहे हैं Russia ने करी है, मतलब West वर्सेज Russia अभी भी चल रहा है। और आपको ये पता है कि यूक्रेन की वजह से ये सब शुरू हुआ था। तो दोस्तों आज के लेक्चर में आप देखोगे कि West ऐसा क्यों कर रहा है और क्या ये जो West और Russia के बीच में जो रिलेशन है और ज़्यादा ख़राब होंगे और क्या ये बात वर्ल्ड वॉर थ्री तक जाएगी। दोस्तों ये सारी बातें इसमें आपको कवर देखने को मिलेगी, कवर करने कर रहा हूँ मैं। तो दोस्तों ये कॉन्टेक्स्ट आज का ये है, Europe इन्वेस्टिगेट कर रहा है जैसा कि मैंने आपको बताया। तो उसमें आपको पता है sabotage की बात की थी मैंने, sabotage इसका मतलब होता है तोड़ फोड़ करना। मतलब जो Swedish वाटर में जो गैस pipeline leak हुई थी उसकी इमेजेस मैं आपको अभी वापस बताऊंगा। तो उसमें West ने बोला है, West मतलब मेजरली Europe एंड अमेरिका, उन्होंने कहा है कि जो Russia है इसने sabotage किया है, इसने तोड़ फोड़ की है पाइपलाइन में और इसने जानबूझ के वो लीक की है। और दोस्तों जैसा कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था कि उस लीक को दोस्तों बिगेस्ट मैथेन लीकेज एवर मैंने आपको बताया था, मैंने नहीं वो साइंटिस्ट ने बोला था, मैंने बस आपको वो जानकारी बताई थी। तो दोस्तों सबसे बड़ी जो मीथेन गैस की लीक थी वो वहाँ से आपको देखने को मिली थी। तो ये बहुत बड़ी बात हो जाती है। और यहाँ पे मेरा मानना है दोस्तों केवल Europe नहीं, इवन यूएन बॉडीज़ को भी यहाँ पे इन्वॉल्व होना चाहिए ताकि ये जो इन्वेस्टिगेशन है वो फेयर हो सके। क्योंकि अगर West करता है केवल तो हो सकता है Russia को जिम्मेदार ठहरा दे, अगर Russia इसमें इन्वॉल्व होता है तो हो सकता है वो कुछ गड़बड़ कर दे। तो सारी चीज़ें दोस्तों इसमें है और सारी आपको इस लेक्चर में एक एक चीज़ क्लियर करने वाला हूँ। चलिए अगला है, अब Russia को दोस्तों ये पता पड़ा कि Moscow का इसमें इन्वॉल्व नहीं है। No plans to invite Moscow to join investigation into Nord Stream gas leaks, Kremlin spokesperson Dmitry Peskov told reporters. ये दोस्तों जो Kremlin है, ये जो विदेश मंत्री हैं इनके, उनके जो स्पोक पर्सन हैं उनको उन्होंने ये बात बोला है कि Moscow को अभी तक बुलाया नहीं गया। Moscow का मतलब यहाँ पे मेजरली Russia से है, तो Russia को यहाँ पे इन्वाइट नहीं किया गया है। ये दोस्तों आप न्यूज़ देख सकते हैं। ऑनर, ऑनर मतलब जो nord stream stream gas pipeline है उसका OWNER है उसी को नहीं बुलाया। Not invited to Nord Stream pipeline leak probe Kremlin says. तो दोस्तों ये बहुत बड़ी बात है अपने में। यहाँ पे फिर से जो West है वो फिर से एक मैसेज सेंड कर रहा है कि Russia के साथ हमारे जो रिलेशन है वो अच्छे नहीं करने वाले हम, चाहे हमारे महंगाई आ जाए, चाहे हमारे साथ वो युद्ध करके हमें मार दे, Russia के साथ हम जो है रिलेशन अच्छे नहीं करेंगे। तो ये दोस्तों कहीं ना कहीं गलत चीज़ गलत चीज़ भी है। तो खैर अपन देख लेते हैं, फिर से आपको इमेज बता दूँ अगर मैं कि वो कैसे कैसे लीक हुई थी Swedish और Danish वाटर में। तो दोस्तों ये आप तस्वीरें देख सकते हैं यहाँ पे, ये सारी तस्वीरें आपको मैंने लास्ट वीडियो में बताई थी, यहाँ पे भी सेम तस्वीरें बता रहा हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये सैटेलाइट इमेजेस है कि इस तरह से जो वो गैस है वो लीक हुई थी और बिगेस्ट मेथेन लीकेज ये एवर बताया गया है दोस्तों, ये देख सकते हैं आप। और ये दोस्तों nord stream pipeline क्या है ये भी मैं आपको इसमें वापस कवर करने वाला हूँ। सबसे पहले what is Nord Stream pipeline, दोस्तों ये दो हैं। सबसे पहली जो पहली पाइपलाइन है वो है Russia to Germany. Last lecture में आपको मैंने जर्मनी और Europe के लिए क्यों ज़रूरी है ये भी बताया था, Russia के लिए क्यों ज़रूरी है ये भी बताया था। तो दोस्तों मैं आपसे एक और बार कहूँगा कि आप वो वीडियो एक बार वापस देख के आते हैं तो आपको ये वीडियो समझने में बहुत ज़्यादा आसानी होने वाली है। दोस्तों मैंने बताया था कि ये एक ऑफशोर नेचुरल गैस पाइपलाइन है। ऑफशोर मतलब अलग अलग छोरों को जोड़ने वाली एक नेचुरल गैस पाइपलाइन है जो कि समंदर के अंदर से जा रही है। अब कौन से? बाल्टिक सी। वहाँ पे दोस्तों बाल्कन कंट्रीज जो आपको पता है, बाल्कन समस्या जो थी जिसने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के और रुख कर दिया था विश्व को, तो बाल्कन समस्या जहाँ शुरू हुई थी वहीं से फिर से हो सकता है वर्ल्ड वॉर थ्री भी शुरू हो जाए। तो दोस्तों बाल्टिक सी जो है वहीं से ये जो नॉर्ड गैस पाइपलाइन है वो गुजर रही थी और जर्मनी के एक शहर को जोड़ती है Russia के एक शहर से। वो कौन कौन शहर हैं, अगर आपने लास्ट लेक्चर देखा है तो आपको पता है, अगर आपको पता है तो आप कमेंट्स ज़रूर बताइए जब तक कि मैं वापस से वो आपको शहर बता ना दूँ। फिर दोस्तों अब इस का कितनी किलोमीटर की है ये? बारह सौ चौबीस किलोमीटर की। और किन किन शहरों को जोड़ती है? Vyborg in north Russia to Lubmin in north eastern Germany via Baltic Sea. ये दोस्तों मैंने आपको लास्ट लेक्चर में सेम टू सेम कवर करवाया था। अब उसके बाद दोस्तों इसकी तस्वीरें आपको बता दूं मैं। ये देखिए, ये Russia, ये बाल्कन कंट्रीज़ इधर, और उसके बाद में दोस्तों ये nord stream pipeline. अब दोस्तों क्योंकि जर्मनी को एनर्जी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, आपको पता है Europe में ठंड बहुत ज़्यादा पड़ती है। अब ठंड पड़ती है तो उनको कहीं ना कहीं एनर्जी भी ज़्यादा चाहिए होगी, तो इसके लिए इन्होंने, उसके अलावा जर्मनी जो है Europe की सबसे बड़ी मार्केट भी है। मार्केट इन द सेंस वहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन होता है और वो पूरे वर्ल्ड के मार्केट को कंट्रोल करना भी चाहते हैं, तो इसके लिए उनको और ज़्यादा एनर्जी की लालच हुई। लालच हुई तो उन्होंने कहा कि यार एक पाइपलाइन और भेजो, तो तभी वापस आ जाती है एन एस पी टू। अब ये दोस्तों वापस से यहाँ पे दोनों हैं, N S P one, N S P two, और उसके बाद में ये सारी कंट्रीज़ के ई ई जेड। ये आपको क्या होते हैं ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, इसकी परिभाषा क्या होती है एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन की। अब देखें एन एस पी टू मतलब कि nord stream 2, ये क्या है? ये फिर से जर्मनी ने दोस्तों मांगी थी कि हमें और एनर्जी चाहिए, ये बना भी गई थी 2021 में बन चुकी थी, लेकिन दोस्तों अभी तक ये जो है कमर्शियल ऑपरेशन इसमें चालू नहीं हुए हैं। क्यों? क्योंकि दोस्तों जो Russia एंड यूक्रेन वॉर है वो शुरू हो गया था और उसके बाद में जर्मनी और वेस्ट ने सैंक्शन लगाने चालू कर दिए थे Russia पे। इस वजह से ये दोस्तों कभी भी ऑपरेशनल यूज़ में आ नहीं पाई। इसकी तस्वीर आपको बता दूं तो दोस्तों इसके पैरेलल में ही आई है, लेकिन ये यहाँ से आई है, इस जगह से लेकर वापस से ग्रिफ्स वॉल्ट तक ये दोस्तों जो है इस जगह को जोड़ रही है। जबकि पुरानी वाली कहाँ से कहाँ तक आ रही थी वो आपको दिखा दिया है मैंने। तो दोस्तों इमेजेस से आप समझ गए होंगे। अब दोस्तों डिपेंडेंसी भी आपको मैं लास्ट लेक्चर में कवर कर चुका था, ये फिर से वापस मैंने वो स्लाइड जोड़ी है ताकि आपको एक बार फिर से याद दिला दूँ। यूरोपियन यूनियन कितना है, जर्मनी कितना है। जर्मनी दोस्तों चालीस प्रतिशत Russia एनर्जी पर डिपेंड है, तो उन आप सोच सकते हैं कि जर्मनी को इसका क्या असर होने वाला है अगर Russia जानबूझ के लीक कर रहा है या फिर यूएसए अपने इंटरेस्ट के लिए लीक कर रहा है या फिर ये गलती से भी लीक हुआ है। दोस्तों ऐसे में सबसे ज़्यादा लॉसेज Europe को उठाने पड़ेंगे और उसको यहाँ पे जो भी ये अपन सुपर पावर वॉर जो है अभी चाइना Russia और यूएसए जो खेल रहे हैं, इससे दोस्तों Europe को बचना चाहिए, यही उसकी Europe की भलाई है। खैर आगे देख लेते हैं। अब दोस्तों स्वीडन ने कहा क्या है। स्वीडन ने ये कहा है दोस्तों, a Swedish crime scene investigation and Denmark runs a Danish crime scene. दोस्तों उन्होंने ये कहा, डिफेंस मिनिस्टर ने उनका कहा कि जहाँ पे ये लीक हुआ है जिस वाटर में, वो हमारे अंडर में आता है और हम इसको एक क्राइम मानते हैं। तो अब ये हमारे हिसाब से क्राइम है, तो ये क्राइम सीन इन्वेस्टिगेशन जो है ये हम अपने हिसाब से करेंगे, यहाँ पे हम किसी बाहरी पावर को इन्वॉल्व क्यों करें। वही कहा that is the basic matter, we don't usually involve foreign powers in our criminal investigation. ये कह कर के दोस्तों जो स्वीडन है उसने अपना पल्ला झाड़ लिया है। That is the basic approach, it is not up for discussion. इस वजह से दोस्तों Mosco को इन्वाइट नहीं किया गया है, ये यहाँ पे स्वीडन के जो डिफेंस मिनिस्टर उनका कहना है। अब इस पर Russia ने भी कुछ कहा होगा, बिल्कुल कहा दोस्तों, पुतिन जो है वो शांत तो नहीं भी बैठ सकते। खैर तो Russia की दोस्तों स्पोक पर्सन है ज़खारोवा, इन्होंने कहा कि not to allow the owner the investigation means there is something to hide from from him. तो यहाँ पे दोस्तों Russia का भी कहना सही है, अगर जो ऑनर है आप उसी को इन्वॉल्व नहीं कर रहे हो तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तुम लोग उसके अगेंस्ट में ही बताने वाले हो। भाई आप कहीं जा रहे हो, दो लोग आपके बारे में बात कर रहे हैं, आपकी चुगलियाँ कर रहे हैं, तो मतलब आप समझ रहे हो ना ये वाली बात, आपको ये पता है कि वो कुछ भी करेंगे तो आपके एंटी करेंगे। तो यहाँ पे Russia का भी यही कहना है कि Europe और वेस्ट जो है उसके अलावा जो यूएसए को और इसमें मिला लो, तो ये कहीं ना कहीं आने तो Russia के अगेंस्ट में ही है। तो इसमें Russia को इंक्लूड ना करना, इन्वॉल्व ना करना कहीं ना कहीं भूल कर रही है वेस्ट यहाँ पे जो है यूएसए की पपेट बन के। हालांकि Russia ने यह भी कहा है कि दोस्तों ये जो पाइपलाइन लीकेज है ये हमने नहीं, ये यूएसए ने करवाया है। ये दोस्तों Russia का क्लेम था। इवन नॉट इवन Russia, यहाँ पे चाइना का भी दोस्तों इस क्लेम को सपोर्ट था कि ये क्लेम जो है मतलब ये जो लीकेज है ये यूएसए ने करवाया है। तो अभी कितना सच है कितना झूठ ये तो अपने को नहीं पता। खैर एक और खबर आई थी दोस्तों, Nord Stream pipeline leak site inspection point toward sabotage. ये स्वीडन ने दोस्तों अपनी रिपोर्ट में बोल दिया है।
आप समझ रहे हैं ये क्या है, sabotage कौन करेगा यहाँ पे, ये उन्होंने अभी तक कुछ भी क्लियर नहीं बोला है। यूएसए ने की है कि Russia ने की है, लेकिन उन्होंने ये कहा कि हाँ तोड़फोड़ हुई है। अब तक तो दोस्तों आप भी इस sabotage वर्ड से बहुत ज़्यादा फ्रेंडली हो चुके होंगे मुझे लगता है, क्योंकि मैं भी बहुत ज़्यादा हो गया हूँ। खैर, तो स्वीडन की दोस्तों जो इन्वेस्टिगेशन है वो पूरी हो गई थी। अब उसके बाद में उन्होंने क्या कहा, sabotage हुआ है। अब किसने किया ये अभी तक स्वीडन ने क्लियर कुछ भी नहीं किया है। अब इसमें दोस्तों अब यहाँ पे फिर से वो गेम खेलना चालू हो चुके हैं, लेकिन अब क्या होगा? तो अब क्योंकि दोस्तों पाइपलाइन जो ऑपरेशन में है ही नहीं, लास्ट वीडियो वीडियो में आपको बताया था जो सौ परसेंट थी वो बीस परसेंट ऑपरेशनल यूज़ आ रही थी, अब उस बीस परसेंट को भी कटौती करके नौ परसेंट कर दिया है। तो हालांकि गैस उसमें बाकी है, लेकिन अब कोई काम तो आ नहीं रही है। अब यहाँ पे sabotage विक्टिम बनाना चालू कर रहे हैं, खेल खेल रहे हैं, और ये खेल कहीं ना कहीं वेस्ट को ही भारी पड़ने वाले हैं, क्योंकि Russia आपको पता है यूक्रेन के चार जो ज़िले हैं उनको कब्जा चुका है। खैर उसके बाद दोस्तों वॉशिंगटन मतलब कि USA, Moscow have denied responsibility for the leaks. इन दोनों ने ही दोस्तों अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से बोला है कि हमने ये लीक नहीं करवाया है। अब कौन कितना सच्चा है ये तो दोस्तों या तो आप बता सकते हो या फिर Russia या फिर यूएसए, इन दोनों इन आप तीनों में से ही कोई ना कोई बता सकता है। खैर अब आ जाते हैं दोस्तों अपने आज के कंक्लूजन पे। कंक्लूजन क्या है दोस्तों? दोस्तों ये जो एनर्जी पाइपलाइन है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप खुद सोच के देखिए, आप ऐसे किसी ठंडे शहर में रहें और वहाँ पे आप इतने डेवलप्ड हो कि आपके पास में मतलब जो कोयला ना हो, लकड़ियाँ ना हो, और उसके बाद में दोस्तों जो है इलेक्ट्रिक जो आग आप जलाते हो इलेक्ट्रिसिटी की एनर्जी की वजह से, गैस की वजह से, उस पर आप निर्भर हो जिससे प्रदूषण कम हो। अब ठंड में आपको दोस्तों गर्मी तो चाहिए और आग से गर्मी मिलनी है आपको, आग वहाँ पे आपको पता है हर घर में जलती रहती है, परमानेंट जलती रहती है। तो ऐसे में दोस्तों Europe को ये सोचना चाहिए कि वो किसी का पपेट ना बन के अपने इंटरेस्ट के हिसाब से सोचे, जैसा कि अभी इंडिया सोच रहा है। और उसके अलावा दोस्तों जो ग्लोबल वार्मिंग है, जैसे मीथेन लीकेज हुआ है, तो दोस्तों यहाँ कहीं ना कहीं यूएन के लेवल की बॉडी को इन्वॉल्व होना चाहिए और उसको बोल यहाँ पे काम करना चाहिए मिल के सारी कंट्रीज़ के साथ में कि अगर sabotage हुआ है तो जिसने किया है उस देश को, उस देश के व्यक्तियों को दंडित करना चाहिए, बिल्कुल करना चाहिए। लेकिन ये काम यूएसए या फिर वेस्ट ना करके अगर यूएन करे तो दोस्तों एक अच्छा मैसेज भी जाएगा कि यूएन बॉडी जो है अभी बहुत ज़्यादा मतलब आप ये देखिए न्यूट्रल है ही नहीं, किसी भी गियर में नहीं चल रही यूएन बॉडी, ऐसा हो रखा है। आपने देख लिया यूक्रेन ये वॉर देख लिया, आपने कोरोना देख लिया, उसके अलावा दोस्तों जो ताइवान को धमकियाँ मिल रही है आप वो देख चुके हो, अफगानिस्तान से पुल आउट देख लिया, काफ़ी सारी चीज़ दोस्तों आप देख चुके हो। हाल ही में नॉर्थ कोरिया ने जो मिसाइल फायर कर दी वो आपने देख ली। ऐसे में यूएन कुछ भी नहीं कर रहा है। तो यूएन को दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा जो है प्रोएक्टिव होना चाहिए और यूएन को खुद सामने आना चाहिए, यूएन बॉडी को। जैसे यूएनईपी ने कहा था ना कि बिगेस्ट मीथेन लीकेज ईवर है, तो वहाँ पे वो खुद बाहर आए और ये बोले कि हाँ मैं जांच पड़ताल करूँगा और तुम दोनों देश यहाँ पे कुर्सी पे बैठ जाओ, चुपचाप आ जाओ। तो ऐसे में दोस्तों यही काम होना चाहिए। और जो पेरिस क्लाइमेट चेंज अग्रीमेंट है इस पर दोस्तों सारे देशों को अडिग रहना चाहिए। ये साइन कब हुआ था दोस्तों, ये आपके लिए क्वेश्चन है, आप इसका आंसर कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों इनको दोस्तों डिप्लोमेटिक टॉक करनी चाहिए। हालांकि बहुत सारे कंट्रीज़ ने बोला है, इंडिया ने भी बोला है, Russia और यूक्रेन के बीच में हम लोग डिप्लोमेटिक टॉक करवाने के लिए तैयार हैं, हम मध्यस्थता करने के लिए तैयार हैं। वैसे ही दोस्तों यहाँ पे बातचीत के जरिए जो चीज़ें सॉल्व हो सकती है वो लड़ाई झगड़े से नहीं होती, ये आपको भी पता है। तो यहाँ पे दोस्तों Russia और जो स्वीडन है इन दोनों को ही थोड़ी सी मैच्योरिटी दिखानी चाहिए और इसको बातचीत के जरिए हल करना चाहिए। ये नहीं कि स्वीडन यूएसए के पाले में चला जाए पूरा पूरा और Russia को ब्लेम करना चालू कर दे, उससे दोस्तों बात बिगड़नी ही है। तो दोस्तों ये था कंक्लूजन और ये थी आज की न्यूज़। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप पूरी बात समझे होंगे। अगर समझे हैं तो दोस्तों इस लेक्चर को आप लाइक कर सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों हमें सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से फॉलो कर सकते हैं आप। यूट्यूब और इंस्टाग्राम पे आपको पता है टुडे इन हिस्ट्री के दोस्तों वीडियोस आते हैं जिसमें आपको इतिहास में आज का दिन क्यों याद रखा जाता है ये बताया जाता है, जो कि आपके लिए किसी भी एग्जाम में इंपॉर्टेंट हो सकता है। टेलीग्राम पे दोस्तों आप डेली क्विज अटेंड कर सकते हैं आके, और उसके साथ साथ दोस्तों इन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आप हमें फॉलो करते हैं तो आपको बहुत फ़ायदा ही होने वाला है। दोस्तों ये था आज का लेक्चर, उम्मीद करता हूँ आप पूरा समझे होंगे। समझे हैं तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस लेक्चर को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए ताकि दोस्तों दूसरों तक भी ये बात पहुंचा सकें आप। मिलेंगे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।